नमस्कार दोस्तों, welcome back to our channel Money Solution. दोबारा से फिर आगे हमारे जो फेवरेट कंपनियों के स्टॉक्स है उनका टेक्निकल और फंडामेंटल एनालिसिस करने के लिए किसी भी स्टॉक्स को यानी किसी भी सेक्टर को कंपनी को अपने पोर्टफोलियो में ऐड करने से पहले हमें है ना अपनी जो सराउंडिंग जो मार्केट है ना वो इधर जरूर देख लेनी चाहिए। दोस्तों यहां पर आज के समय में आप एक चीज है ना नोट कर रहे होगे कि यहां पर जो इलेक्ट्रिकल व्हीकल है, सोलर जो प्रोडक्ट्स हैं, इनसे रिलेटेड जो गवर्नमेंट है ना काफी ज्यादा इनिशिएटिव ले रही है और आने वाले समय में जो ये सेक्टर है ना बहुत ही ज्यादा इधर है ना ग्रोथ दे सकता है। तो क्यों ना इस जो सेक्टर से रिलेटेड जो एक स्टॉक्स है हमारे पोर्टफोलियो में होना चाहिए। दोस्तों जब बात इस सेक्टर की चल रही है तो इसकी एक दिग्गज कंपनी है Servotech power system limited. Company के अभी जो फाइनेंशियल आंकड़े हैं वो भी इधर आए हैं भैया, जो पीएटी है, क्वार्टरली रिजल्ट्स है, साथ में यहां पर जो और फाइनेंशियल डाटा है हमारे पास आया, तो हमें लगा कि वीडियो के थ्रू आप लोगों के साथ भी जो डाटा है ना वो शेयर कर दे। साथ में स्टॉक अगर आप लोग देखोगे जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन के ऊपर ट्रेड करके वापस से दोस्तों एक जो ब्यूलिश मोमेंटम है यानी एक ब्रेकआउट इधर से देखने को मिल रहा है, तो हम अपने हिसाब से जो टेक्निकल फंडामेंटल एनालिसिस करके इस कंपनी के स्टॉक को अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हैं। दोस्तों फुल एनालिसिस करेंगे, इसके लिए लेकर चलता हूं अपने लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर और हर एक पॉइंट इधर बारीकी से क्लियर करते हैं। तो चलिए दोस्तों आज कुछ नया सीखते हैं। तो Servotech power system limited company के स्टॉक को अपने पोर्टफोलियो में ऐड करने से पहले कंपनी का देखिए अगर आप प्रोडक्ट्स देखेंगे तो देखिए जो इलेक्ट्रिकल व्हीकल के जो चार्जेस है जैसे कि स्पार्क सीरीज जो एसी चार्जेस है, डीसी चार्जेस है, सोलर प्रोडक्ट है जैसे कि सोलर इन्वर्टर है, सर्वो पोर्ट्स है, सोलर मैनेजमेंट यूनिट है, सोलर बैटरी और जो सोलर पैनल है, ये प्रोडक्ट कंपनी मेनली डील करती है। पावर बैकअप के अंदर कंपनी जो बैटरी है, सर्वो स्टेबलाइजर है और जो अदर जो यूपीएस है उसके अंदर कंपनी इधर काम करती है। कंपनी दोस्तों जो एलईडी है डोमेस्टिक यूज के लिए और जो कमर्शियल यूज के लिए वो बनाती है। और इसके जो दूसरे प्रोडक्ट बात करते हैं तो जैसे कि जो ऑक्सीजन जो कंसंट्रेटर है और जो यूवीसी जो प्रोडक्ट है उनके अंदर कंपनी इधर डील कर रही है। यानी कंपनी का बिजनेस आपको काफी ज्यादा इधर से है ना डाइवर्सिफाई के साथ साथ दोस्तों फैला हुआ इधर पूरी तरह से दिखाई देगा। कंपनी की अगर फाइनेंशियल की बात करते हैं, जो कंपनी का जो मार्केट कैप है Servotech power system limited वो है एक हजार छह सौ उनहत्तर करोड़ रुपए का। करंट प्राइस इसका अठहत्तर रुपए पचास पैसे के आसपास इधर चल रहा है। हाई इसने सौ रुपए का दोस्तों इधर है ना टच किया था। स्टॉक का जो पीई है आपको स्लाइटली थोड़ा सा इधर ज्यादा दिखाई दे सकता है। जो इसके फेस वैल्यू वो एक रुपए है और आर ओ ई यानी जो रिटर्न ऑन इक्विटी वो आपको सिक्सटीन से परसेंट से ज्यादा दिखाई दे जाएगी। सबसे पहले हम कंपनी के फाइनेंशियल देख लेते हैं। तो यहां पर जो की फाइनेंशियल मैट्रिक्स में आप लोग देख रहे होंगे, अगर कंपनी के हम टोटल रेवेन्यू की बात करते हैं तो यहां पर देखिए क्वार्टर टू फाइनेंशियल ईयर 2023 के अंदर 4024 लाख रुपए थी। क्वार्टर वन फाइनेंशियल ईयर 2024 के अंदर दोस्तों ये बढ़कर हो गई सात हजार नौ सौ इक्यासी पॉइंट फोर लाख रुपए की। तो यहां पर कंपनी ने क्वार्टर ऑन क्वार्टर अगर आप लोग देखते हैं ना इधर आपको डबल है ना जो जंप होता हुआ दिखाई देगा। रेवेन्यू के अंदर अगर आप क्वार्टर टू फाइनेंशियल ईयर 2024 की बात करते हैं तो यहां पर 8,670 के जो 60 के आसपास है ना लाख इधर ये पहुंच गया था। तो आंकड़ा जो कंपनी का ना काफी ज्यादा ग्रोथ इधर दिखाई देगी।
इबिटा एंड मार्जिन देखते हो तो इबिटा के अंदर आप लोग देख लीजिए क्वार्टर टू फाइनेंशियल ईयर 2024 के अंदर ये रुपए दो सौ जो चालीस लाख रुपए था, वो जो क्वार्टर टू फाइनेंशियल ईयर 2024 के अंदर वो हो गया है 579.01 लाख रुपए का। तो कंपनी का जो इबिटा एंड जो मार्जिन है ना वो भी आपको बढ़ता हुआ इधर भैया इधर दिखाई देगा। अगर हम पीएटी एंड जो मार्जिन देखते हैं, पीएटी मतलब कि प्रॉफिट आफ्टर टैक्स देखेंगे तो यहां पर देखिए क्वार्टर टू फाइनेंशियल ईयर 2023 के अंदर कंपनी को 78 जो लाख रुपए का जो प्रॉफिट था, ये क्वार्टर वन फाइनेंशियल ईयर 2024 के अंदर बढ़कर हो गया 411 लाख रुपए का। और क्वार्टर टू फाइनेंशियल ईयर जो 2024 के अंदर अगर आप लोग देखो तो ये हो गया 312.40 लाख रुपए का। तो कंपनी का अगर आप पीएटी देखते हैं तो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है ना आपको काफी ज्यादा ग्रोथ होते हुए दिखाई देगी। रिटर्न ऑन इक्विटी कंपनी की यहां पर अगर आप लोग देखोगे 31 मार्च 2023 को 18 के परसेंट के आसपास थी, वो इधर चेंज हो गई है इधर अप्रोक्सीमेटली 22% की। और साथ में आरओसीई है ना 13 से बढ़कर है ना इधर 16 पॉइंट जो टू है ना वो इधर परसेंटेज पहुंच गया है। तो ओवरऑल अगर आप देखोगे ना कंपनी है ना काफी ज्यादा फाइनेंशियली इधर मजबूत नजर आएगी। अगर हम इसके फाइनेंशियल परफॉर्मेंस देखेंगे तो यहां पर है ना सबसे पहले हम टोटल रेवेन्यू देख लेते हैं। क्वार्टर टू फाइनेंशियल ईयर 2024 के अंदर देखिए कंपनी का जो टोटल रेवेन्यू था आठ हज़ार छह सौ उनसठ लाख रुपए का। और जो देखते हैं कि जो हाफ ईयरली अगर आप फाइनेंशियल ईयर 2024 का देखोगे तो यहाँ पर जो कंपनी का सोलह हज़ार छह सौ चालीस पॉइंट फोर्टी फोर लाख रुपए का। तो कंपनी का देखिए ना क्वार्टर वाइज अगर आप लोग देखते हो ना आपको ना काफी ज्यादा ग्रोथ इधर दिखाई देगी। अगर हम यहाँ पर भी पीएटी देखते हैं तो पीएटी के अंदर आपको है ना तीन सौ परसेंट से ज्यादा की जो ईयर ऑन ईयर बेसिस के ऊपर जो यील्ड है आपको इधर बढ़ती हुई दिखाई देगी। तीन सौ परसेंट से ज्यादा दोस्तों ग्रोथ हुई है पीएटी की मैं बात कर रहा हूं, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की। और यहां पर साथ में वाई ओ वाई बेसिस के ऊपर अगर आप हाफ ईयरली का जो कंपैरिजन करते हो, जैसे कि फाइनेंशियल ईयर 2024 का जो हाफ ईयरली और जो फाइनेंशियल ईयर 2023 का जो हाफ ईयरली, तो वहां पर आपको 536% की है ना जो ग्रोथ है ना वो इधर दिखाई देगी। तो इस बेस के ऊपर दोस्तों हम बोल सकते हैं कि कंपनी है ना इधर काफी ज्यादा अच्छा इधर है ना ईयर ऑन ईयर बेसिस के ऊपर है ना इधर ग्रो कर रही है। पार्टिकुलर के अंदर अगर आप, आप लोग देखोगे तो कंपनी की जो इक्विटी एंड जो लाइबिलिटीज है कंपनी की इधर है ना इक्विटी शेयर कैपिटल आपको सेम दिखाई देगा। यहां पर कंपनी ने दोस्तों जो शेयर होल्डिंग फंड है उसको थोड़ा सा इधर कम किया है और कंपनी इधर है ना काफी ज्यादा मजबूती की तरफ से भैया आगे बढ़ रही है। एक चीज और यहां पर मैं आप लोगों को इधर दिखाना चाहूंगा कि कंपनी नए नए सेगमेंट में इधर बहुत अच्छे से काम कर रही है। जैसे कि अगर आप लोग देखोगे कंपनी का एक जो एमओयू साइन हुआ गवर्नमेंट ऑफ उत्तर प्रदेश के साथ, जो यहां पर जो कंपनी स्टैब्लिश करेगी EV charger manufacturing facility Uttar Pradesh के अंदर। और यहां पर जो बैकवर्ड इंटीग्रेशन अगर आप लोग देखोगे Uttar Pradesh electrical vehicle manufacturing and mobility जो पॉलिसी 2022 के साथ वो यहां पर हो चुका है। यहां पर देखिए जो Servotech Power Systems Ltd है वो प्लान कर रही है 300 करोड़ रुपए से ज्यादा अमाउंट का इस प्रोजेक्ट के अंदर इन्वेस्ट करने का। और इनका एम है कि यहां पर 10,000 से ज्यादा जो डीसी इलेक्ट्रिकल व्हीकल जो फास्ट चार्जिंग एनुअली है कैपेसिटी के साथ है ना इधर बनाए जाएंगे। और इसका जो ऑपरेशन का जो कमेंस है अगर आप लोग देखोगे क्वार्टर वन फाइनेंशियल ईयर 2025 के आसपास रखा गया है। तो कंपनी यहीं नहीं रुकती। इसके बाद अगर आप लोग देखिए कंपनी का दोस्तों अभी इधर साइंड हुआ है नेशनल सोलर एनर्जी फेडरेशन के साथ, जो कि स्टैब्लिश करेगी solar powered EV charger enable जो कॉर्पोरेट्स है इनके लिए जो जो कार पोर्ट है एज ए पायलट प्रोजेक्ट, और इसका फाइनलाइज दोस्तों जो हौज खास है न्यू दिल्ली के अंदर वो लोकेशन रखा गया है। तो यहाँ पर कंपनी दोस्तों जो डीसी जो टू डीसी चार्जर है और जिसकी कैपेसिटी है पंद्रह किलो वाट और तीस किलो वाट की, यहाँ पर जो बारह जो सोलर पैनल्स हैं वो इधर बैठाए जाएंगे। और इसकी तर्ज के ऊपर दोस्तों जो है ना जो इलेक्ट्रिकल व्हीकल के अंदर एक क्रांति आएगी और कंपनी का स्टॉक भी है ना काफी ज्यादा ग्रो होगा। तो ये तो दोस्तों मोटा मोटी कंपनी की अचीवमेंट होगी। अगर हम यहाँ पर बात करें दोस्तों कि स्टॉक कहां पर ट्रेड करा, तो एक चीज आप लोग इधर देख सकते हैं कि अप्रोक्सीमेटली चौहत्तर रुपए के है ना ऊपर इसने एक स्ट्रोंग है जो सपोर्ट का काम किया। और इसके बाद है ना देखिए सेम पैटर्न के अंदर जैसे कि यहां से आपको एक स्टॉक है ना इधर उठता हुआ दिखाई दिया था, सेम यहां पर आपको उठता हुआ इधर जो है जाएगा और उसी के बेस के ऊपर है ना 82 और 83 के आसपास इधर ट्रेड कर रहा है। एक चीज अगर हम अपनी ट्रेंड लाइन ड्रा करते हैं तो मेरे हिसाब से दोस्तों इसी लाइन के ऊपर जो है स्टॉक्स है ना एक जो अपवर्ड मूवमेंट है, एक ब्रेकआउट है इधर से दे सकता है। अगर हम इसके रेजिस्टेंस की बात करते हैं तो रेजिस्टेंस आपको अप्रोक्सीमेटली इधर है ना बयासी रुपए के आसपास इधर आप लोग देख सकते हैं। और इस बयासी रुपए को है ना टच करके स्टॉक पहले डाउन गया था, अब है ना लेकिन मुझे लगता है कि यहां से ब्रेक करके एक स्ट्रॉन्ग अपर साइड है ना जो ये कंपनी है ना इधर दे सकती है और अपने इन्वेस्टरों को इधर है ना अच्छा प्रॉफिट दे सकती है। दोस्तों अगर मैं ओवरऑल बात करूं Servotech Power System Ltd जो कंपनी है, इसका रेवेन्यू, इसका दोस्तों फाइनेंशियल डाटा, इसकी ग्रोथ, पीएटी, सब कुछ अगर आप एक्यूमुलेट करते हो, इसका अगर सारांश निकालते हो तो कंपनी मेरे हिसाब से अच्छा परफॉर्म कर रही है और आने वाले समय में अपने जो इन्वेस्टर है उनकी बल्ले बल्ले करवा सकती है। फाइनली दोस्तों आपको ये वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, कोई कमेंट है तो कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट कीजिएगा। दोस्तों फिर मिलेंगे इसी तरह वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।